Om Sai Ram welcome to Sai Samarpan channel. मैं हूं आपके साथ में विन्नी और आज मैं आपसे बात करने आई हूं कि जब हमारे मन में विश्वास होता है ना तो नारायण ज़रूर मिलने हमसे आते हैं। हमारे साईं हमसे ज़रूर मिलने आते हैं और समय समय पर हमें मदद भी भेजते हैं, हमें संकेत भी देते हैं। लेकिन कुछ लोग समझ पाते हैं और कुछ लोग नहीं समझ पाते, क्योंकि हमारे मन में हमेशा विश्वास होता है कि हम कभी भी अगर तकलीफ़ में होंगे ना तो हमारे ईश्वर, हमारे ईष्ट हमें बचाने ज़रूर आएंगे, हमारी मदद ज़रूर करेंगे। जिस तरह से हम ऊपर वाले की भक्ति करते हैं, विश्वास करते हैं, तो हमें हमेशा ये उन पर विश्वास होता है। तो चलिए आइए आज मैं आपको छोटी सी कहानी के माध्यम से बताऊंगी कि हमारे ईश्वर हमारी मदद कैसे करते हैं। तो चलिए आइए आज कहानी की शुरुआत करते हैं। तो एक ना साधु थे और वो बहुत ज़्यादा ईश्वर पर विश्वास रखते थे। वो इतना ज़्यादा विश्वास रखते थे कि अगर उन्हें कोई भी तकलीफ़ होगी, कोई परेशानी होगी, तो उनके ईश्वर उन्हें बचाने हमेशा आएंगे। उनकी असीम विश्वास था ऊपर वाले पर और वो हमेशा प्रार्थना करते रहते थे, भक्ति करते रहते थे, अच्छे काम करते थे और उन्हें पूर्ण विश्वास था कि जब भी उनकी ज़िंदगी में कोई परेशानी होगी, कोई दुख होगा, तो ईश्वर उनका साथ देने ज़रूर आएंगे। तो क्या हुआ, जिस गांव में वो रहते थे ना, उस गांव में अचानक से बाढ़ आ गई और जितने भी गांव वाले थे वो गांव छोड़ के दूसरे गांव की तरफ जाने लगे। कोई नाव से जाने लगा, कोई कैसे जाने लगा, सब एक एक करके गांव छोड़ छोड़ के जा रहे थे। तो उन्होंने बोला, महात्मा जी आप भी हमारे साथ चलो ना। तो वो कहते हैं, नहीं मैं नहीं जाऊंगा, क्योंकि मुझे बचाने तो मेरे ईश्वर आएंगे, तभी मैं यहाँ से जाऊंगा। और क्या हुआ, धीरे धीरे कर कर सारे गांव वाले वहाँ से जा चुके थे और जहाँ पर महात्मा जी जिस कुटिया में रहते थे, पानी वहाँ तक आ पहुँचा था। तो उन्होंने क्या किया, ऊंचे स्तर पर एक टीले पर जाकर वहाँ पर वो बैठ गए। और जब वो टीले पे जाके बैठे तो वहाँ पर ईश्वर को याद करते हैं कि हे भगवान, हे ईश्वर, आप मुझे बचाने कब आओगे, मेरी मदद के लिए कब आओगे। तो उसी वक्त ना एक नाविक आता है और वो नाविक अकेला होता है, कहता है महात्मा जी चलो मैं आपको लेने आया हूँ, जैसे कि वो सिर्फ उन्हीं को बचाने आया था। लेकिन महात्मा जी कहते हैं नहीं नहीं मैं नहीं जाऊँगा, मुझे बचाने तो सिर्फ मेरे ईश्वर आएंगे, मेरे भगवान आएंगे, वही मुझे बचाएंगे, तभी मैं यहाँ से जाऊँगा। तो क्या होता है ना कि पानी वहाँ तक भी पहुँच जाता है जिस टीले पर वो बैठे हुए थे महात्मा जी। तो फिर क्या करते हैं, महात्मा जी एक पेड़ पर चढ़ जाते हैं जो बहुत ही ऊंचा होता है। तो वहाँ पर जो रेस्क्यू टीम होती है ना, जिसे बचाव दल भी कहा जाता है, तो वो भी आई, वो भी कहती है साधु जी से, महात्मा जी से कि महात्मा जी चलिए हम आपको बचाने आए हैं, चलिए। तो वो जो रेस्क्यू टीम थी, जो बचाव दल था, वो उन्हें कहते हैं कि नहीं नहीं मैं नहीं आऊँगा, मुझे अपने ईश्वर पर पूर्ण विश्वास है, वही मुझे बचाने आएंगे, वही मेरी मदद करेंगे, मैं किसी के साथ भी नहीं जाऊंगा, मैं सिर्फ उन्हीं के साथ जाऊंगा।
तो फिर क्या होता है, थोड़ी देर बाद वही हुआ, जो पानी था, पानी का स्तर इतना बढ़ चुका था बाढ़ का कि वो पेड़ को भी ले डूबा और जो पेड़ था वो पानी में पूरी तरह से बह गया। और जो साधु जी थे, जो उस पर पेड़ पर बैठे हुए थे, उनके पास में कोई ऑप्शन नहीं था उससे भी ऊपर जाने का, और वो भी पानी में गिर गए और उनकी मृत्यु हो गई। और उसके बाद जब वो ऊपर पहुँचे मृत्यु के बाद, तो वो ईश्वर से बहुत नाराज़ हुए और उनसे पूछते हैं, हे ईश्वर, मैं तो आप पर इतना भरोसा करता था, प्रबल विश्वास था कि आप मुझे बचाने आएंगे, लेकिन उसके बाद भी आप मुझे बचाने नहीं आए। तो ईश्वर मुस्कुराते हैं और कहते हैं, बेटा, मैं तुझे एक बार नहीं तीन बार बचाने आया था, एक बार गांव वालों के रूप में, एक बार नाविक के रूप में और एक बार बचाव दल के रूप में, लेकिन तुम नहीं आए। तो इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिलता है कि हमारे जीवन में ईश्वर हमेशा हमारी मदद करने आते हैं। ज़रूरी नहीं है कि ईश्वर साक्षात आपके आगे प्रकट होंगे, जिन्होंने मुकुट लगाया होगा, जिन्होंने वो वस्त्र धारण किए होंगे और हाथ में उनके बांसुरी होगी या कोई शस्त्र होगा, तो वो आपके सामने साक्षात प्रकट हो जाएंगे। जो भी हमारे आसपास बहुत सारी चीज़ें घटित हो रही होती है जिनसे हम बच जाते हैं, कोई चीज़ें ऐसी हो रही होती है ना जो हमारे ऊपर अफेक्ट कर रही होती हैं, अचानक से आप बाहर निकल आते हो, कोई प्रॉब्लम का आपको सोल्यूशन अचानक से मिल जाता है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, आपके रिश्ते सुधरने लगते हैं और बहुत कुछ आपके जीवन में बदलाव आ रहा होता है। तो वो सब क्या है? वो ईश्वर की कृपा तो है। और आपको किसी के थ्रू कोई इन्फॉर्मेशन मिल रही होती है, कोई संदेश मिल रहा होता है, या फिर आपको किसी के थ्रू कोई मैसेज मिल रहा होता है, या कुछ भी किसी तरह से आपको इंडिकेशंस मिल रहे होते हैं। It means कि ईश्वर आपकी मदद करना चाह रहा है, आपको बता रहा है, आपको संकेत दे रहा है कि आप वहाँ से निकलो। वो आपको हर रूप में अलग-अलग ढंग से समझाता है, आपको वहाँ से बचाने की कोशिश करता है। लेकिन कई लोग क्या होते हैं, इतने ज़्यादा ज़िद्दी होते हैं ना कि उन्हें लगता है कि नहीं, हमारे ईश्वर खुद स्वयं प्रकट होंगे और हम बाहर निकल आएंगे। लेकिन आप याद रखिए, क्योंकि ये सतयुग नहीं है, ये कलयुग है और सतयुग में ईश्वर प्रकट होते थे, ना कि कलयुग में। कलयुग में हमेशा ईश्वर आपकी मदद करते हैं। मैं नहीं कहती कि ईश्वर नहीं है, ईश्वर हैं, हमारे साईं हैं, लेकिन वो हमारी मदद करते हैं। वो हमें कैसे दर्शन देते हैं? स्वप्न दर्शन देते हैं, या फिर हमें सही मार्ग दिखाते हैं, किसी के थ्रू कोई मार्ग दिखाते हैं। और ऐसे बहुत सारे लोग हैं, ऐसे बहुत सारे डिवोटीज़ हैं जो मेरे पास में हमेशा कॉल करके यही पूछते हैं कि हमें साईं ने वो क्यों नहीं दिया, और ज़िद करके ना एक ही चीज़ के पीछे पड़ जाते हैं बार बार कि साईं हमें ये क्यों नहीं दे रहे, क्यों नहीं दे रहे, और हम इतने सालों से मेहनत कर रहे हैं फिर भी हमें नहीं मिल रहा। तो मैं उनको हमेशा यही कहती हूँ कि साईं आपको कोई दूसरा इंडिकेशन दे रहे हैं, कोई दूसरा मार्ग दिखा रहे हैं, आप उसको बदलो, उसको चेंज करो। ये नहीं कि आप ज़िद पकड़कर एक चीज़ बैठ गए हो। वो साईं की ज़िद नहीं, वो साईं की प्लानिंग नहीं, वो आपकी प्लानिंग है, वो आपकी ज़िद है जो आप अननेसेसरी बाबा से कर रहे हो। जो आपकी ज़िद पूरी नहीं हो रही, it means बाबा अपने हिसाब से करेंगे। और जो बाबा अपने हिसाब से करते हैं ना, वो आपके लिए बहुत बहुत बेटर होता है।
आपके भविष्य के लिए, आपके फ्यूचर के लिए। लाइक अगर किसी की कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही सॉल्व, तो समझ जाइए कि बाबा उसको अलग ढंग से सॉल्व करना चाह रहे हैं। अगर किसी को नौकरी अभी नहीं मिल रही या किसी में प्रमोशन नहीं मिल रहा, तो आप ये सोचिए कि बाबा आपको इससे बेटर कुछ और देना चाहते हैं, इससे अच्छे लेवल पे बाबा आपको पहुंचाना चाहते हैं, वो समय अभी नहीं आया। या फिर जिससे आप शादी करना चाह रहे हैं उससे नहीं हो रही या कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो वो भी बाबा की मर्ज़ी से होता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स ऐसे हैं जो कॉमन हैं, जो हमेशा मेरे सामने आते हैं और इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई, क्योंकि ना हम लोग क्या करते हैं, हमेशा ईश्वर को दोष देते हैं, हम हमेशा उंगली उठाते हैं, लेकिन जो हमें ईश्वर संकेत दे रहा होता है या हमें बता रहे होते हैं किसी न किसी रूप में, तो हम उन चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं और अपनी ज़िद को ही ना सबसे आगे लाते हैं कि मैं साईं का भक्त हूँ, मैं साईं की पूजा करता हूँ या करती हूँ, तो मुझे वो साईं क्यों नहीं दे रहे, मुझे तो वो चाहिए, मुझे तो ये चीज़ चाहिए तो चाहिए। तो वो तो ज़िद हुई ना, वो आपकी ज़िद हुई, वो साईं की नहीं है, वो आपकी ज़िद है। तो अपने डायरेक्शंस को अगर आप बदल देंगे साईं के अकॉर्डिंग, जो साईं आपको बताना चाह रहे हैं ना, तो शायद आपकी लाइफ ना बेटर से भी बहुत बेटर हो जाएगी। आपको अच्छा नहीं बहुत अच्छा मिलेगा, क्योंकि आपके साईं हमेशा हर रूप में आपको इंडिकेशन देते हैं। वो हमारे समझने के ऊपर होते हैं कि हम उसे समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे, वो हम पर डिपेंड करता है। और हमें लगता है ना कि हम साईं की भक्ति करते हैं, पूजा करते हैं, हम तो इतना पाठ करते हैं, उतनी पूजा करते हैं, लेकिन उसके बाद भी बाबा हमें जवाब नहीं दे रहे। ऐसा नहीं है, जवाब बाबा सबको देते हैं, संकेत सबको देते हैं। इट्स डिपेंड ऑन यू कि आप उसे समझ रहे हो या नहीं समझ रहे, ये आप पर निर्भर करता है। तो आपको समझना है, ध्यान देना है बाबा हमसे क्या कहना चाह रहे हैं। अगर ये चीज़ नहीं हो रही ना, तो फटाफट अपना डायरेक्शन चेंज कर दीजिए। जिस तरह से बाबा आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, अपने मार्ग को, अपने दिशा को बदल लीजिए। क्या पता बाबा आपको इससे भी बेटर कुछ देना चाह रहे हैं। और उनकी तरह, साधु की तरह मत सोचिए कि ईश्वर आएंगे। ईश्वर स्वयं आपके सामने साक्षात नहीं आएंगे, वो आपको किसी न किसी के थ्रू ही आपको मैसेज देंगे, या किसी व्यक्ति के रूप में, या किसी रिश्तेदार के रूप में, या किसी न किसी रूप में आपको बताएंगे, किसी पोस्टर के रूप में, किसी संदेश के रूप में कि आप ऐसा नहीं ऐसा करो। तो वही आपको करना है, अपनी ज़िद को छोड़ना है और हमेशा विश्वास रखना है कि हमेशा साईं ऊपर वाला परमात्मा हमेशा आपके साथ है, हमेशा। आई होप आपको इस वीडियो का जो मीन है वो समझ आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपके भी कोई अनुभव है बाबा को लेकर तो आप भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। स्क्रीन पे चल रहे नंबर पर आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। ये भी बाबा की एक सेवा है, इसमें इन्वॉल्व हुई है, बाबा की सेवा कीजिए, बाबा बहुत खुश होते हैं। और हमें आप कॉल भी कर सकते हो या आप हमें मैसेज भी कर सकते हो, हम आपको अपने टाइम के अकॉर्डिंग आपको जवाब दे देंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम साई राम, जय साई राम।